पॉष्टिक भोजन के अत्यधिक उत्पादन अब बस्तर में रहने वाले बच्चों और महिलाओं के लिए भी लाबकारी सिद्ध हो रहा है अब इनके खानपार में पॉष्टिक आहार सम्मिलित हो रहा है भारत सरकार के पोशन अभियान में शेत्र में वो कमाल कर दिखाया है जो पहले कभी नहीं हुआ था जगतल पुर जिले में रहने वाली इनके लिए बच्चे बीमार होते हैं उनको डाक्टर से चेकप कराया जाता है जगतल पुर जिले में रहने वाली अनीता महानंद को भी पोशन अभियान से बेहद लाब मिला आई बस्तर की लाभार्थी अनीता से मिलते हैं मेरे को पोशन अभियान के बारे में आंगन बाड़ी कारे करता और मीतानिन के दौरा आप पता चला आंगन बाढ़ियां में आने के बाद मेरा नाम रिजिष्टर हुआ ताजे पलसबजी खाना चाहिए पही सब के बारे में बता है और आंगन बाढ़ियां रोज खाना-खाने आना आओ एस बारे में जान करी थी अगर ये उजना है नहीं होता तो हमलों को कापी मुसीबतों का सामना करना पड़ता पोशन अभियान अनीता महानन के जीवन में खुशाली का इक नया सवेरा लेकर आया इस अभियान के तहट उनका उप्चार किया गया और पोशन अब पर उनका पंजी करण कर उन्हें पोशन किट भी दी गई अब अनीता का जीवन खुशाली की ओर अग्रसर हो गया है पोशन अभियान को पोशन हार रहा है देश जीत रहा है